अज़ा धी दिकेट है तो फिर चलिये हम हम थिंदी में record करेंगे तो आज हम सभी गनेश पंडाल विजिट करेंगे मिरा रोड और दैसर के और देखेंगे कि ये COVID-19 और कोरोना वाइरस की इशू चलते ही गनेश उससो केसे मनाया जा रहा है आज कंपर तो लास्ट इयर पचिस थे तीस गनेश पंडाल थे तो देखते आज मिरा रोड में कितने सारे गनेश पंडाल रखे है तो फिर हम स्टार्ट करेंगे हमारी एरिया से पिंकर पड़ा ये एक गनेश मंदीर है जो साइट में हम हर साल बपा की मुर्ती भी रखते है यह एक हमारा सारवजनिक गनेश मंडल है, पेंकर पाड़ा, इस बार का अगर आप डेकुरेशन देखोगे तो एकदम सिंपल तरीके से बनाया गया है, नहीं तो हम हर साल यहाँ पे डेकुरेशन बहुत अलग-अलग तरीके से बनाया जाता है, अपा की मूर्थी कैसी भी हो, देखते ही मन प्रसन हो जाता है, मैं डिफरेंट एंगल से वीडियो निकालने की कोशिश कर रहा हूँ, इस बार का जो डेकुरेशन सिंपल ही है, लेकिन जितना सिंपल है उतना देखने के लिए भी बहुत अच्छा लग रहा है, और लाइटिंग भी बहुत अच्छी तरी इसे की गए है, यह गनपती अनन्त चतुर्तित्यक रहता है, और फिर हमारे एरिया में जो तलाव है, वहां पे हम इनका विसरजन कर देते हैं, अभी हम आए है, सिल्वर पाक, जो साही बाबा का मंदिर है, उसके ऑपोसिट में एक बड़ा सा पंडाल देता है, लेकिन इस जाल बहुत छोटा सा पंडाल किया गया है, और वहां पे बपा की मुर्ती रखी गई है, यह एक सारवजन की मंडल है, लेकिन इस पार बहुत छ चोटा सा पंडल किया है, जो भी इशूज है अभी चल रहे है, उसके वज़े से बहुत सा छोटा सा पंडाल वान के मुर्ती रखी गई है, दोनों भी पापा की मुर्ती बहुत सुन्दर है दिखने में, और यहां पे भी बहुत सिंपल तरिके से ही डेकोरेशन किया गया है अभी हम पुरा मिरारोड गुम के आये हैं लास्ट यर कंपेर करोगे तो 25 से 30 गनेश पंडाल थे और इस बार शायद किसी ने रखे ही नहीं है रखे रहेंगे तो डेड़ दीन के रखे दे क्योंकि पुरा मिरारोड गुम के है हमें स्रीब दो ही जगह मिले एक तो मेरे एरिया पेंकरपडा में खुद और एक सिल्वर पाग में बाकी स्टेशन हो जांगीर हो सब जगह हम गुम के आये कहीं पे गनेश पंडाल तो मिले नहीं में भी डेड़ दिन के रखे रहेंगे और समने विसरजन कर चुके तो अभी हम फिलाल दैसर जा रहे होप सो दैसर में हमें एटलिस दो तिन गनपती पंडाल देखने मिलेंगे मेरे खायल से भाटला मंदीर और विटर मंदीर के जो है सारवजेनिक मंदीर एटलिस वो हमें देखने मिलेंगे जो चलो वहां पर जाते हैं अभी बैड लगी बोले या क्या बोलू या हम ही लेट हो गए थे क्योंकि मोस्टली सभी अभी लगता है कि दीड दिन या पाच और साथ दिन के गनेश मूर्थी रखे थे क्योंकि बाटला मंदी भी नहीं विठर मंदीर में भी गनपदी के पंडाल हमने देखा लेकिन वहां पर भी गनपदी नहीं थे तो मोस्टली लगता है साथ दिन के गनपदी रखे थे या डेड़ दिन या किसी किसी ने तो रखे ही नहीं है क्योंकि मोशली सब सारवजनिक गनेश मूर्थी रहते है जो पंडाल रहते हैं मोशली अनन्त चतुरती तक रहते यह पूरे 10 या 11 दिन के रहते तो इस बार लगता है यह करोना के चलते सभी लोगों ने जल्दी से ही विसरजन कर दिया है गनेश मूर्थी का वैसे दैसर से मे मिलेंगे लिए ऐसे हुआ नहीं चलो कोई बात में लेक्स्टियर हम इसे भी बहुत धुमदाम से गनेश चतुरती मनाएंगे भाई